आज हम बात करते हैं सेल्ज को लिकर जी हां दोस्तों सेल्ज जहां तक मैं जानता हूँ अगर आपने यह वीडियो पूरा देख लिया न आज के बाद आपको सेल्ज एजी लगने लगेगा चाहिए आपको कितना भी टफ। कोना रहा हो चाहिए आप किसी भी फिल्ड में काम क्योंना करते हो चाहिए आप जॉब करते हो या आपको बिजनेस हो या फिर आप कोई अफिलेट मार्केटिंग का बिजनेस करते हो लेकिन आज के बाद आपको सेल्स करना बड़ा एजी लगने वाल है जी है दोस्तों इस वीडिय तो कि यही है कैसे बैचना आगया कुछ भी हसल कर सकता, आपने लायफ को किसी भी लेवल पर ग्रोग कर सकता है, वह जो चाहे वह कर सकता, अपने हर ड्रीम को कर सकता है वैसे मैं आपको बता दू जैसा कि मैंने कहा कि यह हर फिल्ड के लिए वीडियो बहुत ही शानदार है, जैसा कि लोग जॉब करते हैं तो वो सोचते हैं कि वो एक्षिल में बेच के आ रहे हैं, वो तो कुछ बेची नहीं रहे हैं, तो मैं बता दूँ कि वो सबसे जादा बेचते हैं, सबसे पहले अपना समय बेचते हैं, उसके बाद अपने स्किल्स को बेच देते हैं, और एक प यहां भी दो बजाएं, पहली तो यह कि कुछ लोग मजबूरी में समय बेचते हैं, कुछ लोग मर्जी से बेचते हैं, जब आपकी skills आपका काम इतने बड़े लेबल पर फेमस हो जाता है, आपकी value बड़ जाती है, लोग आपको जानते हैं कि आपको क्या आता है, कितना आता पता ही नहीं होता है कि किसको कितना profit दिजए सकते हो, तो वहां पर मजबूरी का शिकार होते हो, तब आपको तरह पेड नहीं मिलता है, जितने काम करता है, जितना आपको टाइम की value होती है, आपको जो बीजनेस करते हैं, बहुत बड़ा पहलु होता है, यह हैं अब बात क वो मिल जाते हैं जो चाहता है तो सेल इस दुनियां का सबसे बडा आजूबा है युक सेलस करना आ गया हो तो सब है तो दिख साथ और 10 बेस्ट्ट शागेक। जीहां दोस्तो दस ट्वेश्ट टकनिक देने वाला हूं आप ज्यान से सुनियागा इस वीडियो कू, आकरे तक मैं बने रहीएगा, मैं बताना आपको सेल्स करने ना, बड़ा यूजी लगने वाला है, तो शुरू करता हूँ आपको पहले टे कूंफने प्लाने टेकनिक कीर हैं, कि सेल्स की दूनिया का प्ला डूंस सभीड प्लाम स सब्सक्टोर में अपना सेल सेल नहीं कर सकते हैं आपको कोई कप्रा को बिस्निस है आप यह देखिए कि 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 इस कपड़ी बेच रहे हैं अगर आप female category के कबड़े बेच रहे हैं तो आपको वहाँ पर festivals का special देना होगा और वहाँ पर कुछ ना कुछ unique और हमेसा offer launch करते रहने चाहिए या फिर आपका हालवाई का business है तो आपको यह समझना होगा कि सुभय नास्ता क्या होता है समको नास्ता क्या होता है और सब्सक्कानास्ता सब्सक्राइब इसका यह था यहाप को पता है क्या इसकते हैं कस्टोमर को है आया कोई एक सामन लेने क Coach सभर ने क्यों है lakin बिच्छ कर सकते हो। नम्किन की तरह ओं तो बूले जाएगा, एजे ली ले जाएगा जब भी बनता है जब पर पहले गोड रिलिशनर बनता है जब आप दुनिया को सुनोगे और समझोगे तब समझा पाओगे जब आपको बता चलेगा एक्चुल में उसे नीड क्या है गोड रिलिशनर जी हां अच्छी सुनगाई इसे से आप अपनी कस्टमर के साथ में एक ग है को में अपने साथ जोड़े निये के लिए थाद था मॉट ब्रॉडबेेट करें उस्पेशल 이야기 हो क्रोण पाउस पास अपने ज़या हो करें busy होगा टाइम जी हां दोस्तों टाइम दुनिया में नहीं सबसे ज़्यादा जो कीमती चीज़ वो टाइम इस दुनिया में सब को अलग लगते रगी अलग लगती चीज़ें दी गई है लेकिन टाइम है जितको डिस्ट्रिबूट करने में कहीं पर भी किसी भी तरह की बहुत ज़रूरी है जब भी अपका कस्टुमर आपको कुछ डिमांड करता है अगर आपके पास नहीं भी होती है कि यह उस टाइम तक आपके पास अविलेवन हो जाएगी तो आपको अपनी प्रोड़क्ट या सर्विस को उस टाइम पर अविलेवन करना ही होगा चाहें य और बार बार आएगराग दोनमा बड़ा फर्क होता है एक बार आएगराग एक बार प्रोफिट देगा बार बार आएगराग बार बार प्रोफिट देगा जब को कर देगा डवल वो है बार बार का सिंगल समझ आए ना जब को कर देगा डवल वो है बार बार का सिंगल तो कुछ भी पिच ना करें, नर्मली के का हाल चाल पूछे, अगर आप जनरल स्टॉर पर है, तो कोई भी कस्टिमर आपके यहाँ पर आता है, तो अगर आप उसे हैलो आइ करोगे, तो थोड़ा सा जीप होगा, लेकिन अगर वो कस्टिमर बार बार आपके आया आता है, तो और यही होता है यही है sales का process firstly hello hi करें उसके अपने साथ interact करें एक प्यारी से smile दें चाहें आपके अंदर कितना भी कुछ भी लोचा हो रहा हो एसका अगर मूड भी खराब होगा लेकिन बुरा फ़र्क फर्क होता है देखकर मुस्कराने हाएं और मुस्कराा करके अब देखके Nãoaghetti मुष्क्रा करके बाता हहां कि थोड़ा बदले से हम्चSuाम बदल जातें तो ईसलिए कि मुस्काना का वा के साथ थोड़ा साश्वाइब के थोड़ा सा फिंग किसे का रहा हुआ हो अगर आपके सामने को निकल लेकिन उसे मौका दें वोलने का कोशिद करें कि वो आपको साथ पुले मिले और खुलकर अपनी हरी बात आपको बता है आप हर बार बोल रहे हैं लेकिन उससे जानने की कोश्चित करें कि सर कैसा बढ़िया है सर आप कैसे हैं जितना रेस्पेक्ट होगे और जितना कुछ पूछोगे कभी भी ऐसा कोई सवाल नहां करें जिससे जिसका जबा बता है कि हमें 10,20,000 अर्वे को प्रॉपिट था तो आप उसे पुछ है कि सर इतना ही प्रॉपिट क्या थे था था नहीं बताईएगा तो यहां पर आपको कस्टुमर से भात करने का मौका मिलेगा इंट्रेक्शन का मौका मिलेगा अब उन्हां आपको पूरी कहानी बताना इस कहानी से क्या हो गा कि वा आपके साथ करेक्ट हो गा एक आपके साथ में क्यांकशन वहीं से टार्ट व Caesarा को गया आपका deal final होने का time हो गया उसके बाद आप end to end ये close end question भी कर सकता हूं कि sir मैं आपकी यहाँ पर help करा सकता हूं यह है अब फिर अपने प्रोडक्स के या service के profits दिखा तकते हो और अपने sales को close कर सकते हो अब हम बात करते हैं 7 टेक्निक की जी हैं दोस्तो नए customer और नए opportunity यह कैसे अब मैं बात करूं आज के time पर कि आपको customers कहां से मिलेंगे जी हां दोस्तों आपकी बहुत बड़ी list होती है लेकिन वह छोटी कभ हो जाती है पता नहीं चलता है आपकी customers कभ complete हो जाते हैं पता नहीं चलता है नए customers को लाने में बहुत कर्चा होता है बहुत सारे लोग अप जो करोते हैं अची चीद होती है और आपको नए-एक कस्टोमर भी मिल जाते हैं लेकिन दो तरह के एक वह जो आपकी सर्विस क्वालिटी जब बहुत ज्यादा बैस्ट होगी तो कस्टोमर आपके लिए आपको ब्रांड रमिस्टर बनेगा आपको कस्टोमर ही आपको मिल आपके तक बन जाएगा तो यह होता है क्वालिटी आप सबस्क्रावर ये बहुत अचा परमोर्ज और ऐड़क बन जाता है अगर आप अपने कस्टोमर पर काम करते हैं तो आपको प्रमोट और एड़के जाता है और उनको चुछ अच्छआ ऑनगेक्स्रा ऑफर भी दे करके control and growth process को समझना कि आपको growth कैसे जा रही है और आपको कहां पर करना है जितनी best salesman होते हैं एजेंट होते हैं या company corners होते हैं वो कुद का analysis करते हैं अपनी performance का analysis करते हैं कि आज उन्होंने कहां और कितना गड़ बढ़ की है analysis करते हैं जब अपने हर activity को no down करते हैं शीट बनाते हैं यहां दोस्तो सीट एक्सल पर अपनी सीट बना सकते हैं और आज के नहीं मतलब आप Excel पर ही सीट बनाए क्योंकि जमना टेक्नोलोजी के साथ चल रहा है आप यही टूल्स का भी इस्तमाल कर सकते हैं एक्सल सीट बनाने रह्यतिव टाइन था और आपने कितना सीखा कितना नहीं सीखा कहां कमी थी कहां कमी नहीं थी जब तक आप खुद का analysis नहीं करेंगे अब बेसेल्समें नहीं बल सकते हैं आपको पड़ग दे नाइट में और सोने से पछले कुद की अनलीसिस करनी होगी और नेक्स दे की प एपरट्मेंट से आप किसी कम्पनी को ऊणर हो चोटा से सौर्प चलाथे कुछ भी हो आनिछ दिल्स तो कहीं भर चीजें यहां की वहां रही होती है आपको अपको ध्यन कोुछ है रहता है कि मारी पास है भी की नहीं है कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं किसी स्वाप के अंदर कहीं पड़ा हुए या डिजिटल फील्ड में जो भी हमारा ड्राइब से कहीं कोई चीद पड़ी होई तो डिसेंट्रलाज़ाइशन है कभी उनको जगह उनकी एक्सचेंज कीजिए जो चीज़ें आपको जातर इस्तमाल अंदर से बाहर निकाली लोगे लेकिन आपको याद ही नहीं है उनकी जगह को एक्सचेंज कीजिए डेपार्टमेंट में कई वा लोगों को भी शिप्ट राना होता है इतर सो दर डेपार्टमेंट लोगों को सिफ्ट करने का मतलब यह नहीं होता है कि पूरा डेपार्टम आप लोगों को इधर से शिफ्ट करके के आप यूनिक तरीके से आपने पता लगा सकते हैं जी हां दोस्तों यही दता है जो एक अच्छे बिजनेस को मेंटें करने बहुत हल्प करता है अब हम बात करते हैं 10 टेक्निक जी हां लास्ट 10 टेक्निक को लेकर के दा ग्रेट जब बात करते हैं कि या इजेंक हो यह अच्छा अच्छल्समर होता है यह अच्छा होता है ये समय नहीं करी सकत यह संधन alcohol को किस Spaß के बाता हूं चलंध कर कर दो कि वी करीदी नहीं सकता है जैसे कि कि एकांट में सेल नहीं आती है जियां दोस्तों नॉर्मली इन इंडिया हो साथ तारी अगर आठ तारी को नौ तारी को आप उसको बड़ी बड़ी चीजने दिखाते हैं तो आपकी सेल्स हो जाएगी जैसे कि अगर मैं बात करो फूड की या फूड सर्विस को ले इनको शौफ करते हैं और इनको अट्रेक्ट होता है यह इस्तमाल कर लेते हैं लेकिन वहीं मंत का लास्ट चाल रहा होता तो पताए कि वह इसकी पॉकिट खा लिए आप इसको राजभूग नहीं दिखाना है आप इसको सिंपल साली दिखानी है दो प्राहटे दिखाने है कि किस समय पर क्या दिखाना यह होता है नाल्लिजशन सही समय पर सविशल्स को ले करकैं जहां तक मैं जानता हो दोस्तों आज के बाद sales करना आपके लिए काफी easy हो सकता है, अगर आपने इस सीख लिया हो तो, देखिए दोस्तो, किसी भी ग्यान को सरफ लेने मातर से, या जानने मातर से, कुछ नहीं होगा, ग्यान को apply करना होता है, knowledge कोई भी rules आपने सीखा है, वो rules जब तक कारकार नहीं है, जब तक आप इसको implement नहीं करते हो, आपने जो भी इस वीडियो से सीखा हो, उससे अपनी life में implement कीजिएगा, तब ही आपकी growth होगी, मैं आपके सपना को फूरी तरह सपोर्ट करता हूँ, और हाँ, अगर ये content आपको पसंद आया है, जहां तक मैं जानतो हो, ये content सच में आपको तो इसे आप अपनों के साथ जरू शेयर कीजिएगा, क्योंकि जब आप किसी की life में value add करते हो ना, तो मैं आपको बता दूँ, संसार में आपको उससे भी ज्यादा मिलने वाला है, जब आप किसी की life में value add करना भी एक sales का हिस्ता है, अगर आप किसी की life में value add कर रहे हो, अपर उसे लग रहा है कि आप सच में उसके life में value add कर रहे हो, आप उसे कुछ अच्छा दे रहे हो, तो no doubt वो आपके साथ tweet मनाएगा, आप पर believe करेगा, thank you for watching this video, आपने आकर देख वीडियो को देख उसकलिए बहुत बहुत धन्यावत क्योंकि कई बार होता है लोग बीच चाहिए, वो ऐसे content को देखते हैं, वो ऐसे videos को देखते हैं, वो अपनी life में value add करते हैं, कुछ नहीं कुछ नहीं सीखते हैं, आप उन्हीं हैं और यहां बात, जहां तक मैं जानता हूँ, आप एक मैंतों आकांशी इंसान है, जो अपनी जिंदिगी में कुछ करना चाहता ह तब ही आप आके तक इस video में बने हुए हैं, एक बाद फिर से मैं कहूँगा कि मैं इनके आपके सबनों को पुरी तरह सपोर्ट काता हूँ, और हाँ, हर बार किते हैं एक बाद फिर से, आप सभी करते हैं कि अन्हींत गराएं से प्रेम पूरोग, बहुत बहुत धन्यवाद